नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC VDO RE-EXAM 2023 के लिए सामान्य जानकारी के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की क्लास को लेकर आया हूं और इस क्लास के अंतर्गत हम लोग विश्व का भूगोल के चैप्टर वाइज 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को इस क्लास में सॉल्व करेंगे। दोस्तों यह विश्व भूगोल की पहली क्लास है, इसके अंतर्गत 50 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों ये शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, पृथ्वी के निम्न में से किस परत में वायुमंडलीय ओजोन परत अधिकतर केंद्रित है? तो राइट आंसर आपको यहाँ पर देना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, समताप मंडल, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, 2017 में वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में सबसे प्राचीन सर्पिल आकाशगंगा की खोज की, जो बिग बैंग के ठीक 2.6 अरब साल बाद मौजूद थी। इस आकाशगंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, A one six eight nine B one one. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, टूटकर गिरते हुए पिंडों के सिद्धांत की खोज किसने की? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, गैलीलियो ने। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, सौरमंडल सूर्य से संबंधित क्वेश्चन नंबर 4, ओजोन होल किससे संबंधित है? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको देना है दोस्तों। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी, समताप मंडल में ओजोन परत की मोटाई में कमी से। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही ढंग से ग्रहों के उनके आकार के अवरोही क्रम को दर्शाता है? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यूरेनस, पृथ्वी, मंगल और बुध। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 है, प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो आपको बताना है दोस्तों, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 8 मिनट 20 सेकेंड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 है, सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित इनमें से कौन सा सिद्धांत सही ढंग से मेल खाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ज्वारी हाइपोथीसिस, जेम्स जीन्स और हैरोल्ड जेफरी। इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 है, सूर्य का दीप्तमान आमुख जिसे हम देखते हैं क्या कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी, प्रकाश मंडल कहलाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 है, पृथ्वी के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो पृथ्वी के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है दोस्तों, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, नासा के अनुसार सूर्य के बाद पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, प्रॉक्सिमा सेंचुरी। नासा के अनुसार सूर्य के बाद पृथ्वी का निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी या पृथ्वी से 4.246 प्रकाश वर्ष दूर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, सबसे अधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, शुक्र। शुक्र ग्रह को शाम का तारा या भोर का तारा कहते हैं। सूर्य और चंद्रमा के बाद सर्वाधिक चमकीला दिखने वाला यह तीसरा खगोलीय पिंड है जो सूर्योदय से पहले और सूर्योदय के बाद क्षितिज पर दिखाई पड़ता है।
जो सूर्योदय से पहले और सूर्योदय के बाद क्षितिज पर दिखाई पड़ता है दोस्तों। शुक्र ग्रह सौरमंडल में सर्वाधिक ताप वाला ग्रह भी है। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। यह सूर्य से निकटतम दूसरा ग्रह है तथा सूर्य की परिक्रमा 225 दिनों में पूरी करता है। यह ग्रहों की सामान्य दिशा के विपरीत सूर्य की पूर्व से पश्चिम दिशा में परिक्रमा करता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर अगला है 14, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह पृथ्वी की अपेक्षा आकार में छोटा है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी शुक्र, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। शुक्र, बुध तथा मंगल पृथ्वी से छोटे ग्रह हैं। पृथ्वी से बड़े ग्रह बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बुध। सौरमंडल के 8 ग्रहों में से सबसे छोटा और सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह बुध है। इसका कोई उपग्रह नहीं है, आप लोग ध्यान रखिएगा। यह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय 88 दिन में पूरी करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे सौरमंडल का एक आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा मंगल, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 है, किस ग्रह पर एक प्राचीन झील की उपस्थिति के प्रमाण की खोज अगस्त 2015 में शोधकर्ताओं के एक दल ने की है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मंगल, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है दोस्तों, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मंगल ग्रह। सौरमंडल में मंगल ग्रह सूर्य से दूरी के क्रम में चौथा, आकार में सातवां सबसे बड़ा ग्रह है। इस ग्रह पर आयरन ऑक्साइड की अधिकता के कारण पृथ्वी से देखने पर इसकी छवि लाल दिखती है, जिसके कारण इसे लाल ग्रह कहा जाता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 19, बृहस्पति और चंद्रमा से संबंधित क्वेश्चन नंबर 19, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा बृहस्पति। सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। इसे अपनी धुरी पर चक्कर लगाने में 9 घंटे 55 मिनट का समय लगता है। सूर्य की परिक्रमा करने में 11.9 वर्ष लगते हैं। इसके उपग्रहों की संख्या की यदि हम बात करें तो 79 है, जिसमें गायनीमीड सबसे बड़ा उपग्रह है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। पृथ्वी, पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या 1 होती है दोस्तों, मंगल के उपग्रहों की संख्या 2 है और बृहस्पति के 79 है। शनि की बात करें तो शनि के 82 हैं दोस्तों, और अरुण के 27 और वरुण के 13 हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्न में से किस ग्रह के सबसे अधिक प्राकृतिक उपग्रह हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बृहस्पति, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। प्रश्न काल में बृहस्पति ग्रह के पास सर्वाधिक 67 ज्ञात उपग्रह थे। वर्तमान में इसके उपग्रहों की संख्या 79 और शनि के उपग्रहों की संख्या 82 सर्वाधिक है, जो कि दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है, चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग है, आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एक चौथाई है, एक बटे चारवां भाग, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, एक टेक्टोनिक प्लेट क्या है जो एशियाई और प्रशांत प्लेट के बीच स्थित है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option D Philippine plate. Option D right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, पृथ्वी पर सर्वाधिक शीत तापमान पूर्वी अंटार्कटिका में कितना रिकॉर्ड किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा minus ninety three point two degree Celsius. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 है, पृथ्वी की संरचना में रासायनिक लौह तत्व की कितनी मात्रा होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 32 से 35 percent. Next question, question number 26 है, पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में रहने वाली कुल मानव आबादी का अनुमानित प्रतिशत क्या है दोस्तों? तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी 90 इसका सही जवाब हो जाएगा। उत्तरी गोलार्ध में विश्व की 90% से अधिक जनसंख्या निवास करती है। क्वेश्चन नंबर अगला है 27, पृथ्वी का कठोर बाहरी हिस्सा जिसमें क्रस्ट और बाह्यतम मेंटल शामिल है उसे क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, उसे स्थलमंडल कहा जाता है। स्थल मंडल, ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, पृथ्वी की पपड़ी का प्रमुख अंश मुख्य रूप से गठित होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सिलिकॉन और एल्युमिनियम से। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, पृथ्वी पथ पर सूर्य की परिक्रमा करती है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, पृथ्वी अंडाकार पथ पर सूर्य की परिक्रमा करती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 है, वर्ष का सबसे लंबा दिन है, इनमें से आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 21 जून। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 है, पृथ्वी का अर्धव्यास कितना है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 6371 kilometre. Next question, question number 32 है, किस तारीख को पृथ्वी की स्थिति सूर्य के सबसे पास होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 3 जनवरी को। 3 जनवरी को पृथ्वी सूर्य के सबसे नज़दीक होती है, इसे उपसौर कहते हैं। 4 जुलाई को पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होती है, इसे उपसौर कहते हैं, माफ़ कीजिएगा अपसौर कहते हैं। 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत चमकता है और 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 है, 21 जून को दोपहर को सूर्य की स्थिति एकदम सिर के ऊपर कहाँ पर होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 23.5 डिग्री उत्तर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, किसी वर्ष की उन तिथियों को क्या कहते हैं जिनमें रात और दिन की लंबाई में अंतर सर्वाधिक होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संक्रांति कहते हैं दोस्तों। संक्रांति एक खगोलीय घटना है। 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है तो इसे कर्क संक्रांति कहते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 है, पृथ्वी का विषुवतीय व्यास है कितना होता है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 12,756 किलोमीटर, इसका सही जवाब आएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 21 जून, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, अक्षांश देशांतर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा व समय से संबंधित क्वेश्चन नंबर 37 है दोस्तों। विश्व को कितने प्रमुख काल क्षेत्रों टाइम जोन में विभाजित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 24। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 है, जीएमटी का पूर्ण रूप क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा ग्रीनविच मीन टाइम। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 है, भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य समय जीएमटी से आगे है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी 5.5 घंटे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 है, कर्क रेखा किससे होकर नहीं गुजरती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 है, बसंत विषुवत होता है 21 मार्च को। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 42, अक्षांश का एक वृत्त जो पृथ्वी की भूमध्य रेखीय सतह से 52 डिग्री दक्षिण में है क्या कहलाता है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी 52वां समानांतर दक्षिण। क्वेश्चन नंबर 43 है दोस्तों, दिन और रात कहाँ बराबर होते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विषुवत रेखा पर। भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा या जीरो अक्षांश पर दिन और रात बराबर होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है, किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाएगा, जब उसे रखा जाए। तो राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी के केंद्र पर, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है, एक घंटे में समयांतर में, एक घंटे में समयांतर में देशांतरी दूरी होगी, इनमें से आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 15 degree. Next question, question number 50 है, दुनिया को समय क्षेत्रों में बांटा गया है, समय क्षेत्र की कुल संख्या क्या है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी 24। विश्व को 24 समय क्षेत्रों में बांटा गया है। टाइम जोन किसी स्थान का मानक समय होता है दोस्तों। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए। दोस्तों आज के इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।